अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक चाइनीज़ स्टार्टर की रेसिपी Butter Garlic Chicken। बहुत आसान है इसे बनाना, बनता भी बहुत जल्दी है और बहुत ही mazedaar. तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं mazedaar सी रेसिपी। तो Butter Garlic Chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो boneless chicken ले लिया है, बाइट साइज़ पीसेस में इसको कट किया है। इसमें मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, साथ में डालेंगे हम इसमें वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और इसमें अब हम नमक डालेंगे आधा टीस्पून नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हमने बाद में इसमें सोया सॉस भी डालना है तो अभी हम शुरू में कम डालेंगे। और दो टीस्पून इसमें मैं कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च डाल रही हूँ। आप अरारोट का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। बस इतनी चीज़ें चाहिए हमें मैरिनेशन के लिए। इन सब चीज़ों को हम चिकन को अच्छे से मिक्स करेंगे चिकन के साथ, ताकि सारे मसालों की और कॉर्नफ्लावर की कोटिंग जो है चिकन पे लग जाए। और ये चिकन पे जब अच्छे से ये सारा मसाला लग जाएगा तो हमने इसको आधे घंटे के लिए बस ढक के काउंटर टॉप पे ऐसे ही छोड़ देना है। फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम सिर्फ आधा घंटा ही इसको मैरिनेट कर रहे हैं। आधा घंटा हो गया है तो चिकन को फ्राई करेंगे हम थोड़ा सा। तो यहाँ पे मैं दो से तीन टेबल स्पून के करीब मैंने तेल डाल दिया है और जब तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो हम ये चिकन के सारे पीसेस जो हैं तेल के अंदर डाल देंगे। फ्लेम को रखेंगे मीडियम पे और मीडियम फ्लेम पे हमने चिकन को तब तक फ्राई करना है जब तक इसमें खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता और चिकन हमारा ऑलमोस्ट डन नहीं हो जाता। तो इस स्टेप में कम से कम सात से आठ मिनट लगेंगे। फ्लेम को हाई मत कीजिएगा और ना बहुत ज़्यादा लो कीजिएगा, मीडियम फ्लेम पे इसको हम अच्छे से गोल्डन कलर आने का वेट कर लेंगे। तो ये देखिए चिकन में खूबसूरत सा कलर आ चुका है, गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो मैं फ्लेम को लो कर दूंगी और मैं आपको एक पीस कट करके दिखाती हूँ कि देखिए कितना आराम से ही कट हो रहा है। दैट मीन्स ये कम्प्लीटली डन है, क्योंकि अगर हम boneless chicken को ओवर कुक करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा च्यूई और हार्ड हो जाता है। तो ये परफेक्टली डन है। बाकी का जब हम सॉस में इसको पकाएंगे तो ये और कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको मैं एक प्लेट में बोल में निकाल के अलग रख लेती हूँ। तो सेम पैन में बचे हुए तेल के अंदर दो टेबलस्पून मैंने यहाँ बटर डाला है और ये ग्रीन अनियन का जो वाइट पार्ट होता है ये मैंने इसको जो है बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। तो एक मिनट के लिए इसको थोड़ा सा सौते कर लेंगे। फ्लेम को जो है मीडियम टू लो रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करेंगे क्योंकि बटर जल जाएगा। और इसके बाद इसमें दो टेबल स्पून मैंने बारीक क्रश करके इसमें लहसुन डाल दिया है, क्योंकि हम Butter Garlic Chicken बना रहे हैं और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है गार्लिक का। तो इसको भी हम पका लेंगे जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। और एक से दो मिनट बाद जब लहसुन की कच्ची स्मेल ख़त्म हो गई और हल्का सा ही गोल्डन ब्राउन हो गया तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे हरी मिर्च। तो ये मैंने एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट डाला है, आप चाहें तो दो से तीन हरी मिर्च बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और हरी मिर्च को भी अच्छे से इसको हम थर्टी सेकेंड्स के लिए भून लेंगे साथ में। अब जाएगा इसमें वन टीस्पून का करीब सोया सॉस, इसको भी हम मिक्सचर में बहुत अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम को कर लेंगे मीडियम टू हाई। और इसके इसमें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर की स्लरी। तो मैंने दो से तीन टेबलस्पून पानी लिया और वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर इसमें मिक्स करके अच्छे से कि सारी गुठलियाँ ख़त्म हो गई। तो मैंने इस स्लरी को जो है इस मिक्सचर के अंदर डाल दिया है।
और इसको भी हम एक से दो मिनट कुक कर लेंगे ताकि इसका कॉर्नफ्लावर का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और ये ग्रेवी जो है ना थिक सी हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से गाढ़ी सी हो गई है। तो अब टाइम आ गया है इसमें चिकन डालने का जो हमने फ्राई करके रखा था। तो वो सारा चिकन मैं इसके अंदर डाल दिया और इसको जो है हम दो से तीन मिनट और कुक कर लेंगे ताकि जो सारे फ्लेवर्स हैं लहसुन के, मिर्च के, वो चिकन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएँ। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। तो तीन से चार मिनट बाद मीडियम टू हाई फ्लेम पे चिकन को मैंने पका लिया है। बहुत मज़ेदार इसमें खुशबू आ रही है। अब हमने क्या करना है, हमने कर देना है फ्लेम को बंद और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ यहाँ पे वाइट विनेगर। तो मैं आधा टीस्पून के करीब मैंने इसमें वाइट विनेगर डाला है। आप चाहें तो इसमें एक टीस्पून नींबू का रस भी डाल सकते हैं। विनेगर अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब ऊपर स्प्रिंकल करेंगे हम ग्रीन अनियन, इसको भी हम थोड़ा सा मिला देंगे। देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है ना, और खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। और फाइनल इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ी सी स्प्रिंकल कर रही हूँ सफ़ेद तिल, वाइट सेसमी सीड्स। बहुत मज़ेदार लगता है ये स्टार्टर जो है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो इसको फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। आप भी बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपने बनाई तो ये आपको कैसी लगी।
चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक और मज़ेदार सी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.